Welcome to my channel ELIXIR ACADEMY. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बीएड फर्स्ट ईयर का paper two contemporary India and education का लेक्चर 44। इस वीडियो का सब्जेक्ट है TRAFFIC RULES FOR ROAD SAFETY IN INDIA, यानी कि भारत में रोड सेफ्टी को बनाए रखने के लिए TRAFFIC RULES कौन-कौन से हैं। तो आज इस पर चर्चा करते हैं friends. In India, traffic rules and regulations are implemented to ensure road safety and maintain smooth traffic flow. यानी कि भारत में ट्रैफिक रूल से रिलेटेड इसलिए नियम कानून बनाए गए हैं ताकि अच्छे से ट्रैफिक फ्लो हो सके, लोग आसानी से एक जगह से दूसरे जगह जा सके बिना जाम में फंसे। These rules are governed by the Motor Vehicle Act and are enforced by the traffic police across the country. तो ये सारे ट्रैफिक रूल्स, अ, जो गवर्न किए जाते हैं वो है मोटर व्हीकल एक्ट के तहत, और फिर ट्रैफिक पुलिसमैन पूरे कंट्री में जगह-जगह पर इन ट्रैफिक रूल्स को लागू करवाते हैं। Here are some important traffic rules in India. India के कुछ इंपॉर्टेंट ट्रैफिक रूल्स को जान लेते हैं। सबसे पहले ट्रैफिक सिग्नल्स एंड साइंस से related. Traffic signals and signs play a crucial role in regulating traffic. यानी ट्रैफिक सिग्नल और जो ट्रैफिक साइंस है, ये ट्रैफिक के निशान जो है, ये सब कुछ ट्रैफिक को रेगुलेट करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। Drivers must obey signals such as red for stop, yellow for caution and green for go. तो जितने भी ड्राइवर्स हैं उनको ट्रैफिक सिग्नल का ज़रूर पता होना चाहिए और उनका पालन करना चाहिए। जब रेड लाइट रहे, ठीक लाल सिग्नल रहे तो वहाँ रुकना है, स्टॉप होना है। येलो में तैयार रहना, सावधान रहना, और ग्रीन तो यानी आप जा सकते हैं। Signs indicate speed limits, no entry zones, one way streets, pedestrian crossing E T C. यानी कि रोड के जो साइंस होते हैं वो बहुत सारी चीज़ों को बताते हैं। स्पीड लिमिट्स को इंडिकेट करने वाले कुछ साइन होते हैं, नो एंट्री जोन को बताने वाले भी साइन होते हैं, वन वे, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, इस तरह से बहुत सारे साइन होते हैं। It is important to understand and follow these signals and signs. यानी कि सिग्नल और साइन जो है और ट्रैफिक लाइट से रिलेटेड, उन सबको पहचानने की ज़रूरत है। Speed limits, speed limits are set for different types of vehicles and areas. तो अलग-अलग गाड़ी में अलग-अलग एरिया के लिए अलग-अलग स्पीड लिमिट का इंस्ट्रक्शन दिया गया है। In cities the speed limit is generally 50 kilometre per hour, whereas on highways it can range from 60 kilometres to 120 kilometre per hour depending on the type of vehicle. यानी कि अगर खुली जगह है, सीधा सड़क है, हाईवे है, तो आप ज़्यादा स्पीड में वहाँ गाड़ी चला सकते हो, 60 से 120 किलोमीटर पर आवर तक की रफ्तार से, डिपेंड करता है आपकी गाड़ी कैसी है उसके अकॉर्डिंग। और अगर आप शहर में चला रहे हो तो 50 किलोमीटर पर आवर या उससे कम में चलाएं। It is essential to adhere to the specific speed limits to avoid accident. तो एक्सीडेंट को अवॉइड करने के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि एक निश्चित स्पीड लिमिट में ही अपनी गाड़ी को चलाया जाए।
नेक्स्ट है lane discipline. Lane discipline helps maintain smooth traffic flow, यानी कि आप जिस लेन में जा रहे हैं उसी लेन में जाएं, लेन को क्रॉस करेंगे तो फिर ट्रैफिक डिसरप्ट हो सकता है। Driver should stick to their designated lanes and avoid unnecessary lane changes, यानी कि जिस लेन में चल रहे हैं आप, जाने वाली गाड़ी अगर मतलब लेफ्ट साइड से जा रहे हैं तो सिर्फ लेफ्ट साइड से ही जाना है, उसमें राइट साइड में बिना मतलब के क्रॉस नहीं करना है। Overtaking should be done from the right side and with caution, और अगर गाड़ी को ओवरटेक करना हो तो फिर वहाँ राइट साइड से पूरी सावधानी बरतते हुए ओवरटेक करने, करना चाहिए। It is important to use indicators while changing lanes, तो जब भी लेन हम सब चेंज करते हैं लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट अगर आते हैं तो इंडिकेटर जरूर यूज करना चाहिए। फिर है seat belt and helmets. Wearing seat belts is mandatory for the driver and all passengers in car. तो कार में बैठे जितने भी लोग हैं और ड्राइवर, सबको सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी है। Similarly wearing helmets is compulsory for two wheelers, riders and pillion passengers. तो टू व्हीलर्स यानी बाइक पर अगर आप चल रहे हैं, स्कूटी चला रहे हैं, तो फिर जो चला रहा है और जो पीछे बैठा उन दोनों को हेलमेट पहनना ज़रूरी है उनकी सेफ्टी के लिए। These safety measures significantly reduce the risk of severe injuries in case of an accident. तो अगर कार में सीट बेल्ट लगाए हुए हैं और अगर बाइक पर बैठे हैं, स्कूटर पर बैठे हैं और अगर लगाए हुए हैं हेलमेट, तो फिर इन केस अगर दुर्घटना कोई हो जाती है तो फिर सुरक्षित आप रहेंगे, डैमेज कम रहेगा। Drunk drinking, driving under the influence of alcohol और ड्रग्स इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, यानी नशे की हालत में शराब पी करके गाड़ी चलाना पूरी तरह से मना है, ऐसा नहीं करना चाहिए। The permissible blood alcohol concentration is 0.03% in India, यानी कि ब्लड में, अ, अगर 0.03% अगर अल्कोहल है तो ठीक है, उससे ज़्यादा अगर हो गया तो फिर ठीक नहीं है। Violation of to of this rule can lead to penalties, licence suspension और इवन इम्प्रिजमेंट। तो ये ड्रंक ड्राइविंग यानी शराब पीकर गाड़ी चलाने वाला नियम अगर तोड़ा गया तो फिर पेनाल्टी हो सकती है, थोड़ी सज़ा मिल सकती है, लाइसेंस कैंसिल हो सकता है या फिर जेल भी हो सकती है। Mobile phone usage, using a mobile phone while driving is prohibited. जब आप ड्राइविंग कर रहे हो तो उस वक्त मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ना करें, except for hands free devices. अगर हैंड्स फ्री है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप बात कर सकते हैं, कान में सटा कर नहीं बात करना है। It is important to avoid distractions caused by mobile phones और फोकस ऑन रोड, यानी मोबाइल फ़ोन से डिस्ट्रैक्शन एक आता है जिससे कि गाड़ी चलाते वक्त सड़क से आपका फोकस हट सकता है, जिससे दुर्घटना घट सकती है। Overtaking and turning, overtaking should be done carefully, ensuring sufficient space and visibility. Before taking a turn, drivers must use indicators and check for oncoming traffic. यानी कि ओवरटेकिंग करने से पहले बहुत ही सावधान रहने की ज़रूरत है और कोई टर्न लेने से पहले भी सावधान रहने की ज़रूरत है और देखना चाहिए कि ओवरटेकिंग या टर्न लेने से पहले स्पेस है कि नहीं, और क्लियर कट भी देख लेना चाहिए सामने से कोई गाड़ी तो नहीं आ रही है।
और फिर इंडिकेटर का यूज़ करते हुए ओवरटेकिंग करें या टर्निंग लें। Pedestrian safety, pedestrian have the right to right of way at zebra crossing and intersections without signal. तो पेडेस्ट्रियन सबके लिए बना गया है, जेब्रा क्रॉसिंग पर आप पैदल चल सकते हैं और जहाँ इंटरसेक्शन है सिग्नल के साथ तभी आप चलें, मतलब कि जहाँ ट्रैफिक सिग्नल अगर रेड लाइट है तब फिर आप जा सकते हो वहाँ पे पैदल। Drivers should be cautious and give pedestrians adequate space and time to cross the road safely. Driver सबको भी ध्यान रखना चाहिए, पैदल जो लोग चल रहे हैं अगर सड़क पार कर रहे हैं तो उनको थोड़ा समय दिया जाए ताकि वो सुरक्षित सड़क को पार कर लें। In addition to traffic rules, several components are used on Indian roads to enhance road safety. यानी कि TRAFFIC RULES तो बने ही हैं ROAD SAFETY के लिए, साथ ही साथ कुछ कंपोनेंट्स भी, कुछ चीज़ें सड़क पर भी यूज करी गई हैं ट्रैफिक सेफ्टी को, ROAD SAFETY को और इन्हांस करने के लिए और बेहतर बनाने के लिए। जैसे कि इसमें ट्रैफिक सिग्नल है। Traffic signals are placed at the intersections to control traffic flow and ensure orderly movement of vehicles. तो ट्रैफिक सिग्नल भी जो है जगह जगह लगाए हुए रहते हैं सड़क पर, जिससे कि किधर जाना है ड्राइवर्स को ये पता रहता है, अपनी गाड़ी लेकर के वो सही से जाते हैं, जिससे कि ट्रैफिक कंट्रोल में रहता है। फिर है rules, road sign. Road sign provide important information about directions, speed limit, no entry zones, hazards etcetera. They help drivers make informed decision and navigate safely. तो रोड साइंस जो है, रोड पर जो निशान रहते हैं, उससे भी काफ़ी हेल्पफुल इंफॉर्मेशन मिलती है ड्राइवर्स को कि कहाँ कितना स्पीड लिमिट रखना है, कहाँ नो एंट्री जोन है, कहाँ पे खतरा का निशान है, या लेफ्ट ई टी सी बहुत सारा है, टर्न लेफ्ट टर्न राइट, ये सब कुछ बहुत सारा रहता है, स्टॉप। तो ये सारी जो सिग्नल रहती हैं इन सबको मतलब रोड साइंस को ध्यान में रख करके ड्राइवर को चलाना चाहिए, इससे उन्हें सही डिसीजन लेने में और अच्छे से गाड़ी चलाने में सहायता मिलती है। नेक्स्ट है speed breakers. Speed breakers also known as speed bumps are used to slow down vehicles in specific areas like residential zone, schools और हॉस्पिटल्स। तो स्पीड ब्रेकर तो आपने देखा ही होगा, रोड पर बहुत सारा रहता है, थोड़ा सा उठा हुआ बीच बीच में। तो ये इसलिए बनाया गया है ताकि व्हीकल अपनी स्पीड को थोड़ा सा डाउन करे, खास करके रहने वाले जो एरिया रहते हैं, स्कूल अगल बगल और जहाँ पर हॉस्पिटल रहता है वहाँ पे ये स्पीड ब्रेकर ज़्यादा रहते हैं। They promote safe driving and reduce the risk of accident. तो इससे सेफ ड्राइविंग होती है और एक्सीडेंट का खतरा कम रहता है। पेडिस्ट्रियन क्रॉसिंग, जेब्रा क्रॉसिंग और foot over bridges are constructed to facilitate safe pedestrian movement. यानी जेब्रा क्रॉसिंग जो चौराहे पर रहता है सड़क पर, और ओवर ब्रिज जो बनाया गया है पैदल चलने के लिए, ये जो पैदल चलने वाले यात्री हैं उनकी सुविधा के लिए बनाया गया है। They help pedestrians cross the road without engaging, without endangering themselves. तो ये साड़ी बनाई गई इसलिए ताकि पैदल चलने वाले लोग जो हैं वो बिना किसी खतरे के अच्छे से सड़क पार कर सकें।
नेक्स्ट है रिफ्लेक्टिव रोड स्टड्स। तो आपने देखा होगा सड़क पर चमचमाते हुए कोई चीज़, मतलब कि पीले रंग का रोड होता है और बीच बीच में रेड कलर का भी, यानी रोड पर रोड स्टड्स लगाए गए हैं, रिफ्लेक्ट करती हैं ये लाइट को। तो रिफ्लेक्टिव रोड स्टड्स और cat's eyes are embedded in the road surface to provide visibility during low light conditions. तो कम लाइट कंडीशंस में जो गाड़ी की हेडलाइट से सड़क पर जो स्टड्स लगे होते हैं वो चमकने लगते हैं, जिससे कि पता चलता है कि रोड का लेन कहाँ तक है। They reflect light from vehicle headlights, enhancing road visibility and reducing the risk of accident. ठीक, तो व्हीकल की हेडलाइट से लाइट पड़ने पर ये रिफ्लेक्ट करते हैं और फिर इससे पता चलता है कि रोड कहाँ तक है, कौन सा लेन में हम सब चल रहे हैं। ये नाइट में भी दिखने लगता है और एक्सीडेंट का खतरा कम रहता है। Road markings, road markings such as lane lines, pedestrian crossing, stop lines and arrows help drivers navigate and maintain lane discipline. तो रोड पर बहुत सारी मार्किंग भी करी हुई रहती है, जिससे पता चलता है कि कौन सा लेन किधर है और पेडिस्ट्रियन का क्रॉसिंग का साइन क्या है। बहुत सारे ऐसे निशान रहते हैं जिससे कि मेंटेन होती है, अच्छे से गाड़ी को चला पाने में सुविधा होती है। फिर है speed limit signs. These signs indicate the maximum speed limit for a particular stretch of road. तो स्पीड लिमिट की साइन से पता चलता है कि जिस रोड पर हम चल रहे हैं उस रोड पर हमें कैसी स्पीड, कितनी स्पीड लेकर के चलना है। They are essential for drivers to adhere to the prescribed speed limits. तो जो ड्राइवर गाड़ी चला रहे होते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि स्पीड लिमिट जो बोर्ड रहते हैं उनका पालन करें। These components and infrastructure play a vital role in ensuring road safety and are designed to guide drivers, pedestrians and other road users in adhering to traffic rules and regulations. तो ये सारे जो कंपोनेंट रोड पर लगाए गए हैं इससे बहुत मदद मिलती है ड्राइवर्स को, पैदल चलने वाले लोगों को और सभी लोगों को मदद मिलती है जो भी सड़क पर चल रहे होते हैं या गाड़ी चला रहे होते हैं। और ये सारे TRAFFIC RULES और रेगुलेशंस को फॉलो करके अपने आप को सुरक्षित हम सब रख सकते हैं। It is important for individuals to be aware of these rules, follow them diligently and prioritise road safety at all times. तो ये बहुत ज़रूरी है कि सारे लोग ROAD SAFETY के इस नियमों को जानें, इन सारे नियमों को, और अच्छे से फॉलो करें ताकि सेफ्टी सबकी बरकरार रहे सड़क पर।